यमुनानगर के hathnikund barrage से छोड़ा गया पानी, 2,95,000 क्यूसेक पानी छोड़ा गया है। पहाड़ों पर बरसात के चलते खतरे के निशान से ऊपर बह रही है यमुना। कई गांव के खेतों में पानी घुस गया यमुना नदी का पानी। वहीं प्रशासन ने लोगों को अलर्ट किया है, यमुना नदी के आसपास न जाने की हिदायत दी गई है। तो ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं, यमुना नदी के आसपास न जाने की हिदायत दी गई है और इसी के साथ कई लोगों के खेतों में पानी घुस गया है, कई लोगों की जमीनों में पानी घुस गया है। जानकारी आपको दे दें, इस समय यमुना अपने खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। और इसी खबर पर अधिक जानकारी के साथ संवाददाता रजनी सोनी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रजनी, जानना चाहेंगे आपसे, जिस तरीके से देखिए बैराज से पानी छोड़ा गया है, फिलहाल दिल्ली तक की अगर बात करें तो कितना बड़ा खतरा यहाँ पर क्या आम जनता को महसूस हो रहा है? अलर्ट भी जारी कर दिया गया है, हालांकि प्रशासन की भी मजबूरी है पानी को छोड़ना।
बिल्कुल दीपशिखा, जिस प्रकार से hathnikund barrage पर एकदम से पानी आया है, क्योंकि जो ऊपरी क्षेत्र हैं वहां पर लगातार बारिश हो रही थी और आज hathnikund barrage से 2,95,000 क्यूसिक पानी जो है वो डिस्चार्ज किया गया है। और जो अगर दिल्ली की बात करें तो 72 घंटों बाद ये दिल्ली पानी पहुंचता है। हालांकि इस पानी ने इस बार जो है इस पर तबाही मचाता नजर आ रहा है, क्योंकि आसपास के कई गांवों में पानी घुस चुका है, खेतों में पानी घुस चुका है, लोगों के घरों में पानी घुस चुका है। और प्रशासन ने एकदम से अलर्ट भी जारी कर दिया है, क्योंकि 70,000 क्यूसेक के बाद जो है मिनी फ्लड जो है वो घोषित किया जाता है और अब जो है 2,95,000 क्यूसेक पानी है जो कि 3 लाख के करीब पहुंचने वाला है। और प्रशासन ने यमुना नदी के आसपास जाने से मना कर दिया है, अलर्ट जारी कर दिया है। लेकिन यहाँ पर एक और बात देखने में आई कि लोग जो हैं वो अपनी जान जोखिम में डालकर जो पानी के साथ बह रही लकड़ियां जो है वो उठाने का काम कर रहे हैं। हालांकि प्रशासन जो है बार बार अलर्ट कर रहा है और अगर ऊपरी क्षेत्रों में जैसे ही बरसात बढ़ती है तो hathnikund barrage पर और भी ज्यादा पानी बढ़ने की संभावना है। जी दीपशिखा।
बिल्कुल रजनी, और अक्सर ऐसे मौकों पर ये देखा गया है कि जो आम जनता है वो इस तरीके से व्यवहार करते हैं जैसे मानो उन्हें सूझबूझ ही ना हो कि अगर वो 2 मिनट के इस तरीके से अपने फायदे के लिए यहाँ पर जाते हैं तो उनकी पूरी जिंदगी की जान का जोखिम कितना गुना प्रतिशत बढ़ जाता है।
दीपशिखा, जैसे कि मैंने बताया कि पानी का बहाव जो है वो बहुत तेज है और लेकिन जो लोग हैं वो अभी भी नहीं सुधरते हैं। वो अपनी जान जोखिम में डालकर पानी से लकड़ियां जो हैं, क्योंकि पीछे से जो है लकड़ियां बहती हुई आगे निकलती हैं और इसी पानी से बहती हुई लकड़ियां निकालते हैं। कुछ लोग जो है मछली पकड़ने का भी काम कर रहे हैं। लेकिन अगर पानी की बात करें तो आसपास के खेतों में जो है पानी तबाही मचाता हुआ नजर आ रहा है। कुछ गांव से भी ये सूचना मिल रही है कि गांव के अंदर भी जो है वो पानी घुसा है। फिलहाल प्रशासन ने जो है अलर्ट घोषित कर दिया है। जी दीपशिखा।
शुक्रिया रजनी तमाम जानकारी को दर्शकों तक पहुंचाने के लिए। तो देखिए, hathnikund barrage से पानी छोड़ा गया है, कई गांव के खेतों में पानी घुस भी गया है, आम जनता को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।